और चलिए रुख करेंगे कुछ और खबरों का। तो रायपुर से अहम खबर, जहां Chhattisgarh में चुनाव प्रचार तेज हो चुका है। प्रदेश के दौरे पर भाजपा के दिग्गज नेता हैं। आज आएंगे Assam के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma. महासमुंद में जनसभा को संबोधित भी करेंगे। वहीं भाजपा प्रत्याशियों की नामांकन रैली में शामिल होंगे।
तो वहीं बिलासपुर और खैरागढ़ में भी चुनावी सभा होने वाली है। पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद का भी Chhattisgarh दौरा है। तीन दिवसीय दौरे पर रहेंगे पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद। सूरजपुर और दुर्ग में आम सभा को करेंगे संबोधित। अट्ठाईस अक्टूबर को रायपुर ग्रामीण विधानसभा क्षेत्र में कार्यक्रम का आयोजन है। केंद्रीय राज्य मंत्री रामदास अठावले भी आज रायपुर आने वाले हैं।
तो बता दें शाम पांच बजे रायपुर में पत्रकार वार्ता को संबोधित करेंगे। तमाम दिग्गजों का जमावड़ा लगना शुरू हो चुका है। चुनाव प्रचार पूरी तरह से अब रंग में आ चुका है। Chhattisgarh में भाजपा के दिग्गजों का दौरा और Assam के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma भी इसमें शिरकत कर रहे हैं। प्रचार की रफ्तार पूरी तरह से अब तेज हो चुकी है।
तो Chhattisgarh में भाजपा के दिग्गज नेताओं का दौरा है। बैक टू बैक आज कई दिग्गज नेता रायपुर आने वाले हैं। इसके साथ साथ सूरजपुर, महासमुंद में भी वो आम सभा को संबोधित करेंगे।
तो नामांकन रैली, नामांकन दाखिल हो रहा है तमाम प्रत्याशियों का और ऐसे में जो दिग्गज है वो लगातार दौरे पे दौरा कर रहे हैं, जनसभा कर रहे हैं, चुनावी रैलियां कर रहे हैं।
तो शाम
चुनाव प्रचार पूरी तरह से तेज हो चुका है। शाम पांच बजे रायपुर में पत्रकार वार्ता को संबोधित भी करेंगे। तो Assam के मुख्यमंत्री himanta biswa sarma इसमें शामिल हो रहे हैं। महासमुंद में जनसभा होने जा रही है जिसमें संबोधन भी उनका होगा।
इसके साथ ही आपको बता दें कि भाजपा प्रत्याशियों की नामांकन रैली में भी वे शामिल होंगे। इसके अलावा बिलासपुर और खैरागढ़ में भी चुनावी सभा होने वाली है, जिसमें पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद का भी Chhattisgarh दौरा है आज।